ये दोस्तों अपने वीडियो सीरीज को आगे बढ़ाते हैं और एक और नया numerical को देखते हैं। जैसे देखिए क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं सबसे पहले। ये स्टेप्ड स्टील शाफ्ट जो कि फिगर में दिया हुआ कुछ इस प्रकार से, subjected to ten newton metre torque. अंत में हम टॉर्क दे रहे हैं कितना का, तो 10 न्यूटन मीटर का टॉर्क दे रहे हैं। यह मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी इसका दिया हुआ है 80 जीपीए। तो हमको क्या निकालना है कि इसको टॉर्क देने की वजह से कितना इसमें strain energy आएगा, यही है क्वेश्चन। देखिए अपने पिछले वीडियो में हम पढ़े थे कि strain energy का फॉर्मूला क्या होता है, tau square L by G J होता है strain energy. तो यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जाता है कि strain energy जो है ये जी जे का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है या इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। तो strain energy जो है वह जी जे का वन बाई यानी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। तो strain energy का फॉर्मूला क्या निकल गया मुझे, तो ये आ गया tau square L by G J. चूँकि यह स्टेप्ड पोर्शन है तो इस पोर्शन में जो strain energy आएगा और यह पोर्शन में जो strain energy आएगा दोनों अलग अलग आएगा। और चूँकि दोनों अलग अलग आएगा, दोनों को जब हम जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, पहला पोर्शन के लिए एल वन और दूसरा पोर्शन के लिए एल टू, ठीक है। तो यानी tau square L one by G J one plus tau square L two by G J two दूसरा पोर्शन के लिए। और यहाँ पे देखिए लेंथ जो है एल वन और एल टू दोनों के लिए क्या है, लेंथ सेम है। तो जब लेंथ सेम है तो अब हम यहाँ से कुछ कुछ कॉमन ले सकते हैं। टाउ स्क्वायर एल और जी को चूंकि सेम मटेरियल से बना हुआ है तो जी को भी हम क्या कर लिए हैं, बाहर निकाल लिए हैं। तो बचेगा क्या, वन बाई जे वन यानी polar moment of inertia plus दूसरा वन बाई जे टू। देखिए polar moment of inertia equal to क्या हो गया, pi by thirty two D raise to power four. तो यहाँ पर फाई यानी डी का वैल्यू कितना दिया हुआ है, फिफ्टी एम एम। तो उस पर हम पुट करके यहाँ का पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल सकते हैं और जे टू का यानी ट्वेंटी फाइव को पुट करके यानी सेकेंड सेक्शन वाला का पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल सकते हैं, ठीक है। अब दूसरा बात देखिए, जो मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी का जो वैल्यू है वह 80 जीपीए है। तो जीपीए है तो उसको हम न्यूटन एम एम स्क्वायर में बदलेंगे, न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में, तो क्या आ जाएगा, तो वन जीपीए इक्वल टू हम लोग जानते हैं कि टेन का पावर थ्री न्यूटन पर एम एम स्क्वायर होता है। तो यह आ गया अस्सी मतलब एटी इंटू टेन का पावर थ्री न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। तो वहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, जी का वैल्यू को पुट कर सकते हैं, ठीक है, उतना। उसके बाद देखिए टॉर्क किस में दिया हुआ है, तो दस न्यूटन मीटर में, ठीक है। तो न्यूटन मीटर में दिया हुआ तो न्यूटन पर न्यूटन एम एम में बदलना है तो हम दस के पावर तीन से क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यह एम एम में आ गया। और टॉर्क का वैल्यू अब यहाँ पे स्क्वायर में है, तो देखिए दस का स्क्वायर सौ और दस के पावर तीन का स्क्वायर करेंगे तो दस का पावर क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा।
अब हम यहाँ पे जो मैथमेटिक्स अप्लाई किए, क्या किए, दस के पावर तीन को कैंसिल कर दिए हैं इससे, कौन वाला से, तो ये वाला और ये वाला पूरा का पूरा कैंसिल हो गया, तीन और एक चार से ख़त्म हो गया, और चार आठ से इसको फोर टाइम्स में हम कैंसिल कर दिए, नीचे आ गया पाई। यहाँ से ट्वेंटी फाइव का पावर फोर को हम क्या कर लिए, बाहर निकालें तो बच जाएगा one by two raise to power four plus one. देखिए टेन का पावर थ्री का स्क्वायर तो यहाँ पे बच जाएगा, तो बच जाएगा यानी यहाँ पे उतना ही और होगा, ठीक है, ये आ जाएगा। अब हम क्या कर दें, इसके बाद यह सिंपल मैथमेटिक्स हम अप्लाई किए हैं, इसके बाद सब मल्टीप्लिकेशन और डिवाइड करके हम फाइनल आंसर के पास पहुँच गए हैं। यानी strain energy कितना होगा उसमें, तो three point four six newton M M इतना ही होगा, ठीक है। आई होप यह वीडियो आपके लिए यूजफुल हो, बेनिफिट हो, और एग्जाम में इस तरह का numerical आएगा तो इस अप्रोच से आप बना सकते हैं। Thank you.